आज का हमारा जो एडिटोरियल है वो हिंडनबर्ग रिपोर्ट और ये जो अडानी का पूरा की पूरा केस था, पूरा की पूरा जो मामला था, उससे जुड़ा हुआ है। कहने का मतलब ये है कि एडिटोरियल अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको डे टू डे अपडेट जो है, यानी कि जो भी न्यूज़ है जो चल रही है, उसकी आपको जानकारी होनी चाहिए। अगर वो आपको नहीं पता तो बहुत दिक्कत आएगी आपको एडिटोरियल समझने में। तो इस एडिटोरियल को पढ़ेंगे हम, पढ़ते वक्त साथ साथ मैं बताता जाऊंगा आपको पीछे का बैकग्राउंड क्या है, तो वो भी सारी बातें जो है आपको क्लियर होती जाएंगी। लेकिन सबसे अच्छी अप्रोच यही है कि यदि आप एडिटोरियल को ठीक तरह से समझना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो भी करंट न्यूज़ है उससे आप अपडेट रहें, क्योंकि उन न्यूज़ के ऊपर ही आधारित होता है एडिटोरियल। अब यहाँ हम क्या बात करने वाले हैं, शील्डिंग सेबी। क्या है SEBI? Securities and Exchange Board of India, जो कि शेयर मार्केट को कंट्रोल करता है। शील्ड का मतलब होता है प्रोटेक्ट करना, बचाना किसी को। तो यहाँ पे इस टाइटल का मतलब क्या हुआ, शील्डिंग सेबी, सेबी को बचाना, सेबी को प्रोटेक्ट करना। अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक डिसीजन आया है और उस डिसीजन के संबंध में यहाँ पे ये जो एडिटर है उनका ऐसा कहना है कि भाई ये जो डिसीजन है ना, एक तरह से क्या है, शील्डिंग सेबी, सेबी को प्रोटेक्ट करना। अब एडिटोरियल पढ़ेंगे तो और विस्तार में समझ में आएगा कि भाई क्या बात है। Supreme Court should have pushed, push का मतलब है एक तरह से जोर देना, pushed it to do more while not reviewing policy actions. कि सुप्रीम कोर्ट को क्या करना चाहिए था, शुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म, इसका मतलब होता है ऐसा करना चाहिए था। Should have pushed it to do more, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले में जो किया है उससे ज़्यादा और ज़्यादा करना चाहिए था। कहने का मतलब यह है कि अपने आप को सुप्रीम कोर्ट को और पुश करना चाहिए था इस मामले में, और ज़्यादा जो है आप कह सकते हो कि इस मामले में और ज़्यादा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कुछ किया जाना चाहिए था। वाइल जबकि not reviewing policy action, Supreme Court ने इस मामले में क्या कहा है, रिव्यू का मतलब होता है किसी चीज़ का पुनरावलोकन करना, पॉलिसी एक्शंस। भाई सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है कि सेबी जो है अपने आप में एक बहुत ही, आप कह सकते हो कि अपने आप में एक एक्सपर्ट लोगों का एक समूह है, एक ऐसी बॉडी है जिसकी नीतियां जो हैं बहुत ही सोच समझ के बनाई जाती है। कुल मिला के सेबी जो है अपने आप को बहुत ही ठीक तरह से कंट्रोल करती है। तो उसके द्वारा जो भी पॉलिसीज़ बनाई गई हैं, है ना, उनको रिव्यू करना, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई वो रिव्यू करना जो है ठीक नहीं है, वो पॉलिसीज़ इलीगल नहीं है, संविधान के अनुकूल है, इलीगल नहीं है। तो यही बात यहाँ पे की गई है कि भाई सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने ये जो किया है, क्या किया है सुप्रीम कोर्ट ने कि जो पॉलिसीज़ बनाई गई हैं सेबी के द्वारा उनको रिव्यू नहीं किया है। तो ऐसा करते हुए सुप्रीम कोर्ट को अपने आप को और पुश करना था, इस पूरे मामले में सुप्रीम कोर्ट को और ज़्यादा करना चाहिए था ताकि लोगों का विश्वास और बढ़े। और आगे समझते हैं। The Supreme Court of India's ruling, ruling का मतलब होता है फैसला। On a batch of petitions, batch of peti, petition का मतलब हुआ याचिका, बैच ऑफ पेटिशंस का मतलब है कई याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में, अडानी और हिंडनबर्ग केस से जुड़ी हुई कई याचिकाएं जो है सुप्रीम कोर्ट में थी, उनके संबंध में जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है। अब देखो ये जो पेटिशंस फाइल की गई थी, फाइल्ड इन द, फाइल का मतलब है यहाँ पे दाखिल करना, in the wake of, in the wake of का मतलब होता है एज अ रिजल्ट ऑफ, है ना, in the wake of a US based short sellers allegations of. अब ये देखो ये दा-, ये जो पेटिशंस है, ये याचिकाएं हैं, ये कब दाखिल की गई थी, किस चीज़ के परिणाम स्वरूप, इन द वेक ऑफ है कि एक US based short seller, US based एक फर्म है, उसके द्वारा अलीगेशंस लगाए गए थे, आरोप लगाए गए थे ऑफ मालफीजेंस। मालफीजेंस का मतलब होता है मिसकंडक्ट, रॉन्ग डूइंग, है ना, कि भाई कुछ गलत किया जा रहा है, इंक्लूडिंग, तो यूएस बेस्ड जो फर्म है उसके द्वारा आरोप लगाए गए थे कि भाई क्या आरोप लगाए गए थे, रॉन्ग डूइंग्स, रॉन्ग डूइंग्स के आरोप लगाए गए थे, मिसकंडक्ट के आरोप लगाए गए थे, इस तरह के आरोप लगाए गए थे कि भाई स्टॉक प्राइस जो है उनको मैनिपुलेट किया जा रहा है। मैनिपुलेट करने का मतलब होता है हेर फेर करना, अपने हिसाब से किसी चीज़ को चलाना, उसको बोलते हैं मैनिपुलेट करना, अपने हिसाब से किसी चीज़ को तोड़ना मरोड़ना। स्टॉक प्राइस मैनिपुलेशन एट, और ये जो अलिगेशंस लगाए गए थे किस पे थे ये, अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज। तो यूएस आधारित एक कंपनी ने आरोप लगाए थे कि भाई रॉन्ग डूइंग्स की जा रही हैं, मिसकंडक्ट किया जा रहा है, यहाँ तक कि जो स्टॉक प्राइस है उनको भी मैनिपुलेट किया जा रहा है, किसके द्वारा, अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज के द्वारा। तो ये जो आरोप लगाए गए थे इसके बाद में सुप्रीम कोर्ट में ये याचिकाएं दाखिल हुई थी।
अब ये जो सुप्रीम कोर्ट का रूलिंग आया है, ये जो फैसला आया है, has squarely tossed the ball back. Squarely इसका मतलब होता है डायरेक्टली। अब इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने क्या किया है, directly tossed the ball back, गेंद को फिर से सेबी के पाले में भेज दिया है। Tossed the ball back to the market regulators court. Market regulator किसके लिए कहा गया है यहाँ पे? सेबी के लिए कहा गया है ना, तो उसकी सेबी की जो कोर्ट है। तो कुल मिला के फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है इस संबंध में, उस फैसले ने फिर से सीधे सीधे गेंद मार्केट रेगुलेटर के पाले में डाल दी है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भाई जो मार्केट रेगुलेटर है, जो सेबी है, उसकी जो पॉलिसीज़ हैं उनको रिव्यू करने की कोई आवश्यकता नहीं है और सेबी जो है इस संबंध में अपनी जांच कर रहा है। 24 में से 22 जांच जो है पूरी हो चुकी है और दो जांच जो है वो भी हो जाएंगी मतलब। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि भाई सेबी जल्द से जल्द इन जांच को पूरा करे। और देखते हैं आगे। The court has opted, court ने इस बात को चुना है, ऑप्ट का मतलब होता है चुनना, to subordinate petitioners entreaties to protect larger public interest to its chariness. Subordinate का मतलब क्या होता है? अधीन। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को चुना है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने अधीन कर लिया है किस चीज को? पेटिशनर्स की जो भी याचिका करता है उनकी जो एंट्रीटी, एंट्रीटी का मतलब होता है अपील, याचिका, कि जो भी याचिका करता है उनकी जो अपील है उन अपील को सुप्रीम कोर्ट ने अधीन कर लिया है। किस चीज के अधीन कर लिया है? टू इट्स चेरीनेश। चेरीनेश का मतलब होता है कॉशियस होना, एक तरह से निगरानी करना, केयरफुलनेस है ना, ये मतलब होता है इसका चेरीनेस का। टू सब्सटीट्यूट, सब्सटीट्यूट का मतलब होता है की जगह है ना, इसको आपने इस चीज से सब्सटीट्यूट कर दिया। Its own wisdom over the regulatory policies, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं किया किस चीज के ऊपर? ओवर द रेगुलेटरी पॉलिसीज, यानी कि सेबी के द्वारा, जो कि एक रेगुलेटरी बॉडी है, सेबी के द्वारा जो भी पॉलिसीज बनाई जाती हैं उन पॉलिसीज के ऊपर अपना विवेक प्रयोग करने की बजाय सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को चुना कि जो भी पेटिशनर्स हैं उनकी जो याचिकाएं हैं उनको अपनी निगरानी में ले लिया है ना, टू प्रोटेक्ट। और ऐसा क्यों किया सुप्रीम कोर्ट ने? To protect larger public interest, कि टू प्रोटेक्ट का मतलब है बचाना किसी चीज़ को, लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट की व्यापक लोगों के, व्यापक रूप से लोगों के हितों की रक्षा करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा किया। यानी कि कहने का मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये काम नहीं किया, क्या कि जो रेगुलेटरी पॉलिसीज़ हैं उनको डिसाइड करना है ना, उनको रिव्यू करना, ये काम सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया। उसकी बजाय उसका सब्स्टिट्यूट क्या सुप्रीम कोर्ट ने ढूंढा कि जो भी याचिका करता है उनकी जो भी याचिकाएं हैं उनको अपनी निगरानी में ले लिया है। Its own wisdom over the regulatory policies of the Securities and Exchange Board of India, कि सेबी की जो भी पॉलिसीज़ हैं उन पॉलिसीज़ के ऊपर अपना विवेक लगाने की बजाय, यानी कि उन पॉलिसीज़ को रिव्यू करने की बजाय सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है कि एक तरह से कहा है कि भाई हम इन ये जो भी याचिका करता है इनको जो है निगरानी करेंगे, है ना। ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है, भाई जो है सावधानी रखेंगे कि भाई ठीक तरह से काम हो रहा है, देखेंगे। In its 46 page order the bench headed by, headed का बाय का मतलब है जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे chief justice of India D Y Chandrachud is emphatic. Emphatic का मतलब होता है किसी बात पर जोर देना, है ना, उसको बोलते हैं एम्फेटिक होना। तो ये जो 46 पेज ऑर्डर दिया गया है ना, ये जो फैसला आया कितने पेजेस का था ये, 46 पेजेस का। द बेंच हेडेड बाय, और इस बेंच की अध्यक्षता की जा रही थी chief justice of India D Y Chandrachud के द्वारा। इज एम्फेटिक इन ऑब्जर्विंग, तो कुल मिला के बेंच के द्वारा जो फैसला दिया गया है ना, उसमें इस बात पे हमें जोर देखने को मिला, यानी कि ये ऑब्जर्व किया गया बेंच के द्वारा दैट की SEBI has prima facie conducted a comprehensive investigation. देखो प्राइमा फेसी का मतलब होता है प्रथम दृष्टया, प्राइमा फेसी का मतलब होता है कि भाई accepted as correct until proved otherwise. Prima facie का मतलब है कि भाई फर्स्ट इंप्रेशन में बिल्कुल ठीक नजर आ रहा है मामला, कि प्राइमा फेसी का मतलब है कि जब तक वो बात गलत साबित नहीं होती आप उसको जो है सत्य मान के चल रहे हो, है ना, पहली नज़र में आपको ऐसा लग रहा है। कंडक्ट का मतलब है आयोजित करना, कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है विस्तृत इन्वेस्टिगेशन। तो सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने ये माना कि प्रथम दृष्टया ऐसा प्रतीत होता है इस पूरे केस को ऑब्जर्व करने पे कि सेबी जो है उसने विस्तृत जांच की है। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है विस्तृत। That inspire confidence, inspire confidence का मतलब होता है विश्वास जगाना। तो सुप्रीम कोर्ट बेंच जो कि इस मामले को सुन रही थी उसने क्या कहा कि भाई प्रथम दृष्टया इस पूरे मामले को देख के लगता है कि सेबी ने विस्तृत जांच इस संबंध में की है और ये जो जांच है अपने आप में विश्वास जगाती है।
एंड दैट, और कि the facts of this case, कि इस केस से जुड़े हुए जो भी तथ्य हैं, डू नॉट वारंट, वारंट का मतलब होता है उचित ठहराना किसी चीज को, a transfer of investigation from SEBI. अब देखो जो पेटिशंस थी उन पेटिशंस में ये भी डिमांड की गई थी कि भाई इस केस की जो इन्वेस्टिगेशन है उनको सेबी से हटाकर कहीं और ट्रांसफ़र किया जाए। तो बेंच ने क्या कहा है कि इस केस से जुड़े हुए जो भी तथ्य हैं वो इस चीज़ को उचित नहीं ठहराते कि ये जो इन्वेस्टिगेशन है जो कि सेबी के द्वारा की जा रही है इस इन्वेस्टिगेशन को ट्रांसफ़र किया जाए। गिवन दैट, गिवन का मतलब होता है इस बात को ध्यान में रखते हुए, इस बात को देखते हुए, given that prima facie no deliberate, deliberate का मतलब होता है इंटेंशनल, जानबूझकर, इनएक्शन और इनएडिक्वेसी, इनएक्शन का मतलब है आपने एक्शन नहीं लिया, इनएडिक्वेसी का मतलब हुआ अपर्याप्तता। Prima facie no deliberate inaction और inadequacy was found in the regulator. यहाँ पे रेगुलेटर आया है सेबी के लिए, है ना। रेगुलेटर का मतलब है जो रेगुलेट करता है, नियामक। कंडक्ट, है ना, कंडक्ट का मतलब है आपका आचरण क्या है, है ना, आप किस तरह से किसी चीज़ को कंडक्ट करते हो। In its regulators conduct of its probe, probe का मतलब है जांच। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई प्रथम दृष्टया अगर हम देखें प्राइमा फेसी तो जानबूझकर सेबी के द्वारा इनएक्शन, है ना, कि भाई सेबी ने एक्शन नहीं लिया या फिर इनएडिक्वेसी सेबी ने दिखाई, ऐसा प्रतीत नहीं होता प्रथम दृष्टया, ठीक है, कि भाई जो रेगुलेटर है उसका जो आचरण है, यानी कि रेगुलेटर ने जांच के दौरान जो आचरण दिखाया वो आचरण जो है ठीक प्रतीत होता है। तो प्राइमा फेसी ऐसा नहीं लगता कि जानबूझकर सेबी ने जो है कोई इनएक्शन किया है या फिर अपनी जांच में अपर्याप्तता दिखाई है। स्ट्राइकिंगली, स्ट्राइकिंगली का मतलब होता है कि भाई ये बात बहुत ही प्रोमिनेंट है, नोटिसेबल है, उल्लेखनीय है। The bench has completely skirted, skirt का मतलब होता है अवॉइड करना, इग्नोर करना। अब देखो ये बात उल्लेखनीय है, यहाँ पे एडिटर हमें बता रहे हैं कि ये बात उल्लेखनीय है कि बेंच जो है, सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच है जिसने फैसला दिया है, उसने पूरी तरह से इस बात को इग्नोर कर दिया, अवॉइड कर दिया। किस चीज़ को इग्नोर कर दिया? द फंडामेंटल क्वेश्चंस, कि कुछ आधारभूत प्रश्न जो इस मामले से जुड़े हुए थे उन्हें पूरी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने इग्नोर कर दिया। कौन से थे वे आधारभूत प्रश्न? वो आधारभूत प्रश्न ये थे that the court appointed expert committee in its May 2023 report, कि ये पूरा मामला जब सामने आया था तो इस मामले के सामने आने के बाद में अपील जो है कोर्ट में दाखिल की गई थी, तो कोर्ट के द्वारा एक कमेटी अपॉइंट की गई थी एक्सपर्ट लोगों की, और उस कमेटी ने 2000 मई 2023 में अपनी रिपोर्ट दी थी, और उस रिपोर्ट में कोर्ट अपॉइंटेड एक्सपर्ट कमेटी ने मई 2023 में जो रिपोर्ट दी थी उस रिपोर्ट में क्या कहा गया था? Committee had opted to leave as a matter between SEBI and the court. कि कमेटी ने कहा था कि भाई ये जो मामला है, कमेटी ने इस बात को चुना था कि भाई ये जो मामला है, ये मामला जो है कमेटी ने छोड़ दिया था किन किन के बीच में? सेबी और कोर्ट के बीच में। Matter leave as a matter between SEBI and the court, कि भाई सेबी और कोर्ट के बीच में ही इस मामले को छोड़ दिया गया था। कमेटी ने कहा था कि भाई कोर्ट और सेबी ये दोनों ही एक तरह से तय करें मतलब क्या करना है इसका। The determination of possible violations pertaining to the determination का मतलब है निर्धारण, किसी चीज को निर्धारित करना। Of possible violation, possible violations का मतलब हुआ संभावित उल्लंघन। पर्टेनिंग टू, पर्टेन टू का मतलब होता है संबंधित होना। Minimum public share holding and, अब देखो ये जो एक रूल होता है ना कि भाई कोई कंपनी है उसमें मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग कितनी होनी चाहिए, तो उसका उल्लंघन तो नहीं हुआ। मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग से जुड़े हुए जो रूल है, उससे संबंधित जो रूल है, उनका उल्लंघन तो नहीं हुआ। And related party transaction, related party यानी कि जो संबंधित पक्ष हैं, पब्लिक शेयर होल्डिंग्स है, मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग्स है, जो संबंधित पक्ष है उनके द्वारा जो भी ट्रांजैक्शंस किए गए हैं उनमें किसी तरह का कोई उल्लंघन तो नहीं हुआ है ना। इसको निर्धारित करना किस पर छोड़ दिया गया था ये निर्धारण? ये निर्धारण छोड़ दिया गया था सेबी और कोर्ट के बीच में। यानी कि जो मई 2023 में court appointed ex court appointed expert committee ने कहा था कि भाई ये जो मामला है कि भाई उल्लंघन हुए हैं नहीं हुए हैं, ये मामला जो है डिसाइड किया जाए किसके द्वारा? सेबी और कोर्ट के द्वारा। तो ये जो प्रश्न था, इस प्रश्न का अभी हाल में जो फैसला दिया है ना, इस प्रश्न को एक तरह से इग्नोर कर दिया गया है। The bench has instead seized upon prayers urging, Supreme Court की जो बेंच है जिसने अभी हाल ही में फैसला दिया है, उसने इंस्टीड का मतलब है के बजाय, यानी कि इस प्रश्न को सॉल्व करने की बजाय कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा था उसको, उस पर जो है गौर करने की बजाय सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, सीज्ड अपॉन। सीज अपॉन का मतलब होता है किसी चीज को एक तरह से take advantage of something quickly. तो जो बेंच है उसने इस चीज का एडवांटेज लिया। सीज्ड अपॉन प्रेयर्स का मतलब है यहाँ पे जो अपील्स की जा रही थी, अर्जिंग, अर्ज का मतलब है रिक्वेस्ट करना। The court to direct SEBI, तो कई अपील ये भी थी जी, है ना, यानी कि बेंच, सुप्रीम कोर्ट की बेंच के सामने इस मामले में कई अपील ये भी थी जिनमें ये कहा गया था कि भाई जो सुप्रीम कोर्ट है वो सेबी को निर्देश दे। क्या निर्देश दे? टू रिवॉक। रिवॉक का मतलब होता है रद्द कर देना। इट्स अमेंडमेंट्स, अमेंडमेंट्स का मतलब होता है संशोधन। To the foreign portfolio investors regulations and listing obligations. Obligations का मतलब होता है बाध्यताएं। एंड डिस्क्लोजर, डिस्क्लोजर का मतलब होता है खुलासा करना, रिक्वायरमेंट। देखो क्या हुआ था, इस पूरे मामले के सामने आने के बाद में सेबी ने कुछ अमेंडमेंट्स किए थे, कुछ संशोधन किए थे, और उन संशोधनों के तहत जो विदेशी निवेशक हैं उनको और ज़्यादा डिस्क्लोजर करने की बात कही गई थी। तो ये जो संशोधन किए गए थे, इन संशोधनों को रद्द करने के लिए याचिकाएं कोर्ट में लगाई गई थी। तो कुल मिला के सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच है जिसने ये फैसला दिया है, उसने इन अपील्स को, है ना, इन अपील्स को जो है एक तरह से तुरंत, इन अपील्स पे जो है, इन अपील को तुरंत देखा। किन अपील को? जिन अपील में कोर्ट से ये याचिका की गई थी कि कोर्ट सेबी को डायरेक्ट करे कि सेबी ने एफपीआई, ये जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स है, एफपीआई से जुड़े जो संशोधन किए हैं उन्हें रद्द कर दे। अमेंडमेंट्स, तो ये जो संशोधन हुए थे that were at the heart of, at the heart of का मतलब होता है बिल्कुल मुख्य होना, सेंट्रल होना। Petitioners submissions of regulatory failure, यानी कि जो भी याचिकाकर्ता थे उन्होंने जो भी अपना सबमिट किया था, जो भी उन्होंने अपनी अपील दाखिल की थी, उनमें उन अपील्स में उनका कहना था कि भाई ये जो रेगुलेटरी है, ये जो सेबी है, ये फेल रहा है, यानी कि इन संशोधनों को लेकर बहुत ज़्यादा आपत्ति अपीलकर्ताओं ने उठाई थी। लेकिन वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने क्या किया है, and roundly denied them on grounds, कि इससे जुड़े हुए अपीलकर्ताओं ने जो भी अपील की थी, ये जो बातें की थी कि भाई जो अमेंडमेंट्स किए गए हैं इन अमेंडमेंट्स को रद्द करने के लिए कोर्ट सेबी को कहे, तो ये जो बातें थी कोर्ट ने क्या किया, राउंडली डिनाइड देम। राउंडली का मतलब होता है बहुत ही एम्फेटिक वे में, बहुत ही जोरदार तरीके से, डिनाइड इनकार कर देना, them on grounds, on grounds का मतलब है इस आधार पे, that there was neither any illegality. तो कुल मिला के ये जो बात अपीलकर्ताओं के द्वारा की गई थी कि भाई सेबी के द्वारा ये जो नए संशोधन किए गए हैं इन्हें रद्द किया जाए, ये ठीक नहीं है। तो ये जो बातें थी इन बातों को बहुत ही जोरदार तरीके से डिनाई कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और इस आधार पे कि there was neither any illegality, कि न तो किसी तरह की इलीगलिटी देखने को मिलती है, Nor were the norms capricious, और न ही ये जो सेबी के द्वारा जो नॉर्म्स बनाए गए हैं, जो नियम है, न तो उनमें किसी तरह की इलीगलिटी देखने को मिलती है और न ही ये जो नॉर्म्स है, न ही ये कैप्रिशियस है। कैप्रिशियस का मतलब होता है सनकपूर्ण। कैप्रिशियस बिहेवियर का मतलब होता है ऐसा बिहेवियर जब आपकी जो मर्जी आई आपने वो कर दिया, है ना, बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल होना। आर्बिट्रेरी का मतलब होता है मन माना, जो आपकी मर्जी हुई आपने कर दिया। और वॉयलेटिव ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि भाई जो नॉर्म्स सेबी के द्वारा बनाए गए, न तो उनमें संविधान का उल्लंघन नजर आता है, न वे आर्बिट्रेरी हैं, न वे मनमाने हैं, न वे कैप्रिशियस हैं कि भाई उनमें जो है किसी तरह की कोई सनक देखने को मिलती हो, है ना। तो कुल मिला के एक तरह से, और न ही ये इलीगल है। तो इस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने सेबी के नॉर्म्स को बरकरार रखा, उनको रिव्यू नहीं किया। The ruling has also done little, देखो लिटिल लिखा हुआ है यहाँ पे, लिटिल का मतलब है न के बराबर। अ लिटिल लिखा हुआ था कि अ लिटिल लिखा हुआ होता तो इसका मतलब होता कि भाई थोड़ा बहुत कुछ किया है। तो ये जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, इस फैसले में कुछ भी नहीं किया गया। डन लिटिल, डन लिटिल का मतलब है न के बराबर किया गया। टू आसुएज, आसुएज का मतलब होता है शांत करना। इन्वेस्टर्स कंसर्न्स, कि जो निवेशक हैं उनकी जो कंसर्न का मतलब है चिंताएं, कि जो निवेशक हैं उनकी जो चिंताएं हैं उन्हें शांत करने के लिए इस फैसले में कुछ नहीं किया गया है। क्या है उनकी चिंताएं, निवेशकों की चिंताएं? About SEBI's approach to getting to the bottom of the allegations raise, raise का मतलब है उठाना, by Hindenburg Research in its January 2023 report. Hindenburg Research के द्वारा जनवरी 2023 में जो रिपोर्ट पब्लिश की गई थी और उस रिपोर्ट में जो भी आरोप जो है उठाए थे हिंडनबर्ग रिसर्च ने, उन आरोपों को लेकर जो सेबी की अप्रोच है उसके संबंध में निवेशकों ने चिंता जताई थी। SEBI's approach to getting to the bottom of, देखो get to the bottom of something, इसका मतलब है मामले की तह तक जाना। तो ये जो पूरा मामला है इसकी तह तक जाने में सेबी के द्वारा जो अप्रोच अपनाई गई उस अप्रोच को लेकर निवेशकों के मन में चिंताएं थी। तो इन चिंताओं को शांत करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का ये जो फैसला है इसमें न के बराबर किया गया है, यानी कि कुछ किया नहीं नहीं गया है। विदाउट एलेबोरेशन, एलेबोरेट का मतलब होता है विस्तार करना किसी चीज़ का, है ना, एलेबोरेट करने का मतलब विस्तार पूर्वक बताना। On any of the regulators findings, कि ये जो नियामक है यानी कि जो सेगुल, सेबी है उसके द्वारा जो भी फाइंडिंग्स दी गई है ना, जो भी उसके भाई इसकी जांच करके, इस पूरे मामले की जांच करके जो भी फाइंडिंग्स सामने आई हैं उनको विस्तार पूर्वक न बताते हुए, without elaboration on any of the regulators finding, The court has blandly observe, देखो ब्लैंडली का मतलब होता है कोई काम जिसमें आप ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते, ज़्यादा एनर्जी नहीं दिखाते, आप जो है उस काम को एक तरह से आप कह सकते हो कि बहुत ही सुस्त तरीके से करते हो ना, ज़्यादा एनर्जी नहीं देखने को मिलती। Blandly observe that SEBI has completed, तो कोर्ट ने ज़्यादा विस्तार पूर्वक न बताते हुए, है ना, बहुत ही कम एनर्जी के साथ इस बात को ऑब्जर्व किया कि SEBI has completed 22 out of the 24 investigations into the Adani group, कि अडानी ग्रुप से ये जुड़ा हुआ जो मामला है इसमें 24 में से 22 जांच जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। And that completion of the remaining two, और जो बाकी दो जांच चल रही है उनका कंप्लीशन है ना, उनका पूरा होना आर पेंडिंग, और बाकी की दो जांच जो है वो पेंडिंग है। क्यों? ड्यू टू के कारण। इनपुट्स, इनपुट का मतलब है जो जानकारियां जो चाहिए आपको, है ना, inputs being awaited, being awaited का मतलब है उन जानकारियों का इंतजार हो रहा है फ्रॉम फॉरेन रेगुलेटर्स, कि जो विदेशी रेगुलेटर्स हैं, जैसे कि भारत में सेबी होती है, अन्य देश में भी स्टॉक मार्केट को कंट्रोल करने वाली संस्थाएं होती हैं, तो जो फॉरेन रेगुलेटर्स हैं वहां से कुछ इनपुट्स आने हैं और उन इनपुट्स के आने के बाद में वे जो बाकी की दो बची हुई जांचें वो भी पूरी हो जाएंगी। इसलिए वे जांच जो है पेंडिंग्स हैं, क्योंकि कुछ आंकड़े हैं उन जिनको कि प्राप्त किया जाना है, जिनका कि अवेटेड, जिनका कि इंतजार है, जो आंकड़े फॉरेन रेगुलेटर्स से प्राप्त होने हैं। The bench has directed SEBI, Supreme Court की बेंच ने सेबी को निर्देश दिया है to complete these expeditiously. Expeditiously का मतलब होता है बहुत ही शीघ्रतापूर्वक। तो सुप्रीम कोर्ट ने सेबी को निर्देश दिया है कि ये जो बाकी की दो जांच जो बची हुई है इनको भी शीघ्रतापूर्वक कंप्लीट किया जाए। While the court's reluctance, reluctance का मतलब होता है अनिच्छुक होना, इच्छा नहीं होना, विलिंग ना होना, to review the policy actions of a specialised regulator. Specialised regulator का मतलब हो गया कि भाई जिसको विशेषज्ञता हासिल है, जैसे कि सेबी है वो रेगुलेटर है, नियामक है और स्पेशलाइज्ड है, उसमें बहुत ही एक कह सकते हो कि आप जो सेबी नाम की संस्था है वो बहुत ही आप कह सकते हो कि स्पेशलाइज्ड बॉडी है। तो जबकि सुप्रीम कोर्ट का ये जो रिलेक्टेंस है, सुप्रीम कोर्ट का अनिच्छुक होना इस बात के प्रति, किस बात के प्रति, to review the policy actions of specialised regulator, कि जो सेबी है उसके द्वारा जो पॉलिसीज बनाई गई हैं उन पॉलिसीज को रिव्यू ना करना इज अंडरस्टैंडेबल। ये बात समझ में आती है कि भाई ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेबी जो है वो अपने आप में स्पेशलाइज्ड, स्पेशलाइज्ड रेगुलेटर है, तो उसकी पॉलिसीज, उसकी जो पॉलिसी एक्शंस हैं उनको रिव्यू करने के प्रति सुप्रीम कोर्ट ने विलिंगनेस नहीं दिखाई, तो ये बात समझ में आने लायक है। लेकिन द डिसीजन टू लीव, लेकिन ये जो डिसीजन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लिया गया कि क्या डिसीजन लिया गया, टू लीव, लीव का मतलब है छोड़ देना, द क्रूशियल का मतलब है बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण, question of SEBI's perceived tardiness, perceived का मतलब है धारणा बनाना, किसी परसीव करने का मतलब होता है किसी चीज के बारे में धारणा बनाना, कि सेबी ने जांच के दौरान जो अप्रोच अपनाई है उस अप्रोच के प्रति जो निवेशक हैं उनके मन में क्या धारणा है, उनके मन में ये धारणा है कि भाई सेबी जो है वो टार्डीनेस दिखा रहा है। टार्डीनेस का मतलब होता है लेट करना किसी चीज को, बहुत ही स्लो होना, उसको बोलते हैं टार्डीनेस, है ना, बहुत ही स्लो होना, बहुत ही ढिलाई बरतना, है ना, उसको बोलते हैं टार्डीनेस। टार्डीनेस का मतलब है कि भाई the quality of being late in investigating allegations of corporate malfeasance. Malfeasance का मतलब हुआ misconduct, wrong doing and market manipulation by a large conglomerate. Conglomerate का मतलब होता है एक बहुत बड़ी कंपनी, एक बहुत बड़ी कंपनी जिस कंपनी के अंतर्गत कई छोटे-छोटे बिजनेसेस है ना चल रहे हो या कई बड़े-बड़े बिजनेस चल रहे हो, उसको बोलते हैं कॉन्ग्लोमरेट। कॉन्ग्लोमरेट का मतलब है एक बहुत बड़ी कंपनी जो कई बिजनेसेस में है, यानी कि कई बिजनेसेस उस कंपनी के द्वारा ऑपरेट किए जा रहे हैं। बैक, अब देखो यहाँ समझना थोड़ा सा लंबा है सेंटेंस। देखो ये सेंटेंस यहाँ से शुरू होता है और ये यहाँ पे खत्म होता है। अब देखो इस सेंटेंस को यहाँ तक हमने समझ लिया था कि जबकि कोर्ट का जो रिलक्टेंस है सेबी के पॉलिसी एक्शंस को रिव्यू करने को लेकर, यानी कि कोर्ट ने सेबी के पॉलिसी एक्शंस को रिव्यू करने से इनकार कर दिया ये कहते हुए कि भाई सेबी अपने आप में स्पेशलाइज्ड रेगुलेटर है, तो ये बात अंडरस्टैंडेबल है, ये बात समझ में आती है। लेकिन ये decision to leave the crucial question of SEBI's, कि ये जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था क्या कि सेबी के संबंध में लोगों के द्वारा ये धारणा बनाई गई थी, यानी कि सेबी जो अप्रोच इस मामले में अपना रहा था उस अप्रोच को लेकर जो निवेशक हैं उनके मन में ये धारणा आ गई थी कि भाई सेबी जो है वो टार्डीनेस दिखा रहा है, है ना, बहुत ही स्लो हो रहा है जांच करने को लेकर। इन इन्वेस्टिगेटिंग, कहाँ टार्डीनेस दिखा रहा है SEBI? In investigating allegations of corporate malfeasance, कि भाई ये मिसकंडक्ट हुआ है एंड मार्केट मैनिपुलेशन, और मार्केट को मैनिपुलेट करने की कोशिश की गई है, स्टॉक प्राइस को मैनिपुलेट करने की कोशिश की गई है। किसके द्वारा? बाय अ लार्ज कॉन्ग्लोमरेट, कि एक बहुत बड़ी व्यापारिक कंपनी, यहाँ पे लार्ज कॉन्ग्लोमरेट आया है अडानी ग्रुप के लिए, कि अडानी ग्रुप के द्वारा मार्केट को मैनिपुलेट किया गया। इसके अलावा मिसकंडक्ट जो है इस कंपनी ने अपनाए। तो ये जो आरोप थे, इन आरोपों की जांच सेबी कर रहा था, लेकिन इन जांच के संबंध में जो निवेशक हैं उनका, उन, उन्होंने क्या परसीव किया, उन्हें ऐसा लग रहा था कि भाई टार्डीनेस जो है सेबी अपना रहा है। तो ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न था, है ना, कि भाई ये जो टार्डीनेस अपनाई गई है सेबी के द्वारा, ये जो प्रश्न था, इस प्रश्न को सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ दिया है। बैक कहाँ पे छोड़ दिया है? बैक, वापस, back to the remit of the very same watch dog. Remit का मतलब है भेज देना, किसी के अधिकार क्षेत्र में भेज देना, उसको हम कहेंगे रेमिट, है ना, वापस भेज दिया है। तो ये जो प्रश्न था सेबी की अप्रोच को लेकर जो प्रश्न था, यानी कि ये जो धारणा निवेशकों में थी कि सेबी टार्डीनेस अपना रहा है, सेबी बहुत स्लो है जांच करने में, तो ये जो प्रश्न था, इस प्रश्न को वापस सुप्रीम कोर्ट ने भेज दिया है to the very same watch dog. Watch dog का मतलब है पहरेदार, है ना, जो निगरानी करता है, यानी कि सेबी से जुड़ा हुआ प्रश्न था, इसको लेकर, इसकी अप्रोच को लेकर जो है निवेशकों के मन में डाउट थे, और अब वापस ये जो प्रश्न था, इस प्रश्न को वापस जो है सेबी के पास ही भेज दिया है। तो ये किस चीज की ओर हिंट देता है? ये इस चीज की ओर संकेत देता है at a degree of judicial abstinence. Abstinence का मतलब होता है किसी चीज से बचना, उसको ना करना, उससे दूर रहना। ये दिखाता है कि ये इस डिग्री को दिखाता है, ये सीमा को दिखाता है कि सीमा को जुडिशियल एब्स्टिनेंस, न्यायिक एब्स्टिनेंस हमें जो है देखने को मिलता है। यानी कि जो एक तरह से न्यायालय है वो एक तरीके से इंडल्ज नहीं होना चाहता, वो अपने आप को दूर रखना चाह रहा है। और अगर ये है, that may only undermine the larger public good, इसके और इसके क्या संभावना बनती है, मे ओनली अंडरमाइन, अंडरमाइन का मतलब है और कमजोर होना, द लार्जर पब्लिक गुड, है ना, कि भाई आप कह सकते हो कि व्यापक अगर पब्लिक हित की हम बात करें तो वो और कमजोर पड़ सकता है इस जुडिशियल एब्स्टिनेंस के कारण। कि ये जो प्रश्न था कि सेबी के बारे में ऐसा परसीव किया जा रहा था, ऐसी धारणा बनाई जा रही थी कि भाई सेबी जांच में स्लो है, ये एक मुख्य प्रश्न था। और इस प्रश्न को सॉल्व न करते हुए वापस ये जो पूरी की पूरी जांच है, ये, ये प्रश्न जो है वापस जो है सेबी के पाले में आ गया है। तो इससे हमें ये देखने को मिलता है, पूरा की पूरा हिंट इस ओर जाती है कि क्या देखने को मिलता है, जुडिशियल एब्स्टिनेंस देखने को मिलता है ना। एक तरह से आप कह सकते हो कि न्यायिक एब्स्टिनेंस हमें देखने को मिलता है। और इसके माध्यम से हो क्या सकता है, इसके माध्यम से यही हो सकता है कि जो लार्जर पब्लिक गुड है वो अंडरमाइन हो सकते हैं, वो कमज़ोर हो सकते हैं।
The court is surely aware of past instances, कि सुप्रीम कोर्ट जो है निश्चित रूप से उसको इस बात की जानकारी है। अवेयर ऑफ का मतलब है पता होना, जानकारी होना। पास्ट इंस्टेंसेस कि पिछली घटनाओं की सुप्रीम कोर्ट को अच्छी तरह से जानकारी है, जिनमें कि it has found SEBI wanting in, wanting in, wanting का मतलब होता है इनएडिक्वेट होना, लैकिंग है ना, अपर्याप्त होना, कमी होना। अलेक्रिटी, अलेक्रिटी का मतलब होता है तत्परता, किसी काम को जल्द से जल्द करना, उसको बोलते हैं अलेक्रिटी, तत्परता। ऑफ इन्फोर्समेंट का मतलब है लागूकरण, किसी चीज़ को लागू करना। तो सुप्रीम कोर्ट निश्चित रूप से इस बात के प्रति अवेयर है, पिछली घटनाओं के प्रति अवेयर है, जहां पर कि ये देखा गया था कि सेबी जो था उसके द्वारा जो एक तरह से जो भी नियम है उनको जो लागू करने में जो तत्परता दिखाई दिखानी चाहिए है ना, उसमें कमी देखी गई थी, है ना, कि भाई इट हैज़ फाउंड कि भाई सुप्रीम कोर्ट इस बात के प्रति अवेयर है कि उसने ये चीज़ पाई थी, है ना, पास्ट में, कि सेबी जो था है ना उसमें अपर्याप्तता देखने को मिली थी। किस बात के को लेकर कि जो भी एनफोर्समेंट है, जो भी नियम कानूनों को लागू किया जाना चाहिए, उनकी उनको तत्परता के साथ लागू किया जाना चाहिए, तो इसमें सेबी जो है वो लैक कर रहा था, है ना। तो ध्यान रखना, वांटिंग मतलब डेफिशिएंट होना, इनएडिक्वेट होना, लैकिंग होना। अ फैसेट कि भाई ये एक ऐसा पहलू है flagged by the experts panel appointed in this case as well, कि जो इस मामले से जुड़ा हुआ एक्सपर्ट पैनल अपॉइंट किया गया था, उस पैनल ने भी इस पहलू को फ्लैग किया था, चिन्हित किया था। After all finally justice must not only be done, न्याय सिर्फ किया नहीं जाना चाहिए, but it must also be seen to be done, बल्कि वह होते हुए दिखना भी चाहिए। कहने का मतलब है कि भाई ठीक है कि न्याय किया गया, लेकिन न्याय होते हुए दिखना भी चाहिए। न्याय होते हुए दिखना भी चाहिए का मतलब ये है कि लोगों के मन में अगर कोई डाउट है, यानी कि लोगों को लगता है कि ये जो मामला है ये इसमें पक्षपात हो रहा है, तो वो जो पक्षपात है ना उनको शांत करने के लिए भी न्यायालय को अपने कदम उठाना चाहिए। कहने का मतलब ये है। इसको अगर हम और डिटेल में समझें तो इसका मतलब ये हो जाएगा कि जब हम बोलते हैं ना justice must not only be done but it must also be seen, कि न्याय सिर्फ किया नहीं जाना चाहिए बल्कि वह होते हुए दिखना भी चाहिए कि न्याय किया गया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ये दिखाई देता है, है ना, क्या दिखाई देता है, ऐसा लगता है लोगों को कि फैसले से जुड़े हुए जो लोग हैं उन्हें अगर ऐसा लगता है कि भाई उन्हें कहीं भी पक्षपात नजर आता है, तो ये पक्षपात अपने आप में पर्याप्त है किसी जुडिशियल डिसीजन को इनवैलिडेट करने के लिए। इनवैलिडेट का मतलब है अमान्य। तो कुल मिला के न्याय तो होना ही चाहिए, साथ ही साथ उस न्याय से जुड़े हुए जो लोग हैं उनको पूरी तरह से यकीन भी होना चाहिए, एक तरह से उनको लगना चाहिए कि हाँ वास्तव में न्याय हुआ है, किसी तरह का पक्षपात नहीं हुआ है। पक्षपात से जुड़े हुए जो भी उनके डाउट्स हैं, जो भी उनके सवाल हैं, उनको भी सॉल्व किया जाना चाहिए। ये कहने का मतलब ये है। तो ये था हमारा आज का एडिटोरियल, है ना। एक बार और पढ़ें, काफ़ी डिफिकल्ट था थोड़ा।